हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रिजवान और आप लोग देख रहे हैं techknow Rizwan यूट्यूब चैनल। दोस्तों, एंड्रॉयड के कुछ मोबाइल्स में प्ले स्टोर से जब हम कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की कोशिश करते हैं तो कुछ इस तरह से पेंडिंग लिखा हुआ आ रहा होता है। चाहे जितना भी वेट कर लिया जाए ये पेंडिंग ऐसे ही रहता है, मतलब बहुत कोशिश के बावजूद एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं हो रही होती। दोस्तों, प्ले स्टोर में कोई भी ऐप इंस्टॉल करते वक्त ये पेंडिंग क्यों आ रहा होता है और इसे कैसे सॉल्व करना है, ये सब हम आज की इस वीडियो में जानने वाले हैं।
इससे पहले दोस्तों, अगर आप लोगों ने मेरा YouTube चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि आप लोग मेरी हर नई आने वाली वीडियो को सबसे पहले देख सकें।
दोस्तों, प्ले स्टोर पर एप्लीकेशन pending problem आने के पीछे तीन मुख्तलिफ किस्म के रीजंस हो सकते हैं। रीज़न नंबर वन, हो सकता है आपकी स्टोरेज फुल हो और प्ले स्टोर इसे रिकॉग्नाइज ना कर पा रहा हो। ऐसी सूरत हाल में भी ऐप्स इंस्टॉल होने की बजाय पेंडिंग में चली जाती हैं। वैसे तो दोस्तों, स्टोरेज फुल होने की सूरत में play store free up space का बताता है, लेकिन जब प्ले स्टोर को कुछ समझ नहीं आ रहा होता किसी बग की वजह से, तो ऐप्स पेंडिंग में चली जाती हैं। तो इसका जो बेस्ट सॉल्यूशन है वो ये है कि आप कोई भी ऐसी मीडिया फाइल डिलीट करके देखें जो कि उस एप्लीकेशन की मेमोरी से ज़्यादा की हो जो आप इंस्टॉल करना चाह रहे हो। डिलीट करने के बाद एप्लीकेशन को कैंसिल करके दोबारा इंस्टॉल पर क्लिक करें, एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगी। लेकिन अगर फिर भी सेम इशू आ रहा है तो सेकंड रीजन को फॉलो करें। दोस्तों, रीजन नंबर टू, हो सकता है कि आपके प्ले स्टोर में एप्लीकेशंस ऑटो अपडेट का ऑप्शन इनेबल हो। होता यह है कि जब बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन अपडेट हो रही होती है तब भी न्यू एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होती और पेंडिंग शो हो रहा होता है। तो ऐसी सूरत हाल में आपने करना यह है कि प्ले स्टोर ओपन करना है और यहाँ थ्री लाइंस पर क्लिक करना है और यहाँ से सेटिंग्स में चले जाना है। सेटिंग्स में दोस्तों आप लोगों को थर्ड नंबर पे ऑटो अपडेट ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मजीद तीन डिफरेंट ऑप्शन शो हो रहे हैं। फर्स्ट ऑप्शन है ओवर एनी नेटवर्क का, सेकंड है ओवर वाईफाई ओनली का और थर्ड ऑप्शन है डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स का। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों ने थर्ड वाले ऑप्शन को चूज करना है जो कि है डोंट ऑटो अपडेट ऐप्स का। इसे चूज करने के बाद दोबारा से उस ऐप को कैंसिल करके इंस्टॉल पर क्लिक करना है, एप्लीकेशन इंस्टॉल हो जाएगी। लेकिन अगर ये सब करने के बावजूद सेम इशू आ रहा है तो आप थर्ड रीजन को फॉलो करें। रीजन नंबर थ्री, हो सकता है कि प्ले स्टोर ऐप का कैशे फुल हो चुका हो। दोस्तों, कैशे फुल होने की वजह से भी ऐप्स पेंडिंग हो रही होती हैं। तो कैशे क्लियर करने के लिए आप लोगों ने अपने मोबाइल की सेटिंग्स में चले जाना है।
सेटिंग्स में दोस्तों थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप लोगों को ऐप्स का ऑप्शन मिल जाएगा। इस ऑप्शन पर आप लोगों ने क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ आप लोगों के सामने आपके मोबाइल में जितनी भी ऐप्स इंस्टॉल्ड हैं सबकी सब शो हो जाएंगी। तो यहाँ आप लोगों ने गूगल प्ले स्टोर ऐप को तलाश करना है और मिलने पर गूगल प्ले स्टोर की एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ दोस्तों आप लोगों को थर्ड नंबर पर स्टोरेज का ऑप्शन नजर आ रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ दोस्तों आप लोगों को कैशे और डाटा को क्लियर करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ क्लिक करके इस एप्लीकेशन के कैशे और डाटा दोनों को क्लियर कर सकते हो। तो इसे यहाँ से क्लियर कर देना है। डाटा और कैशे को क्लियर करने के बाद 100% दोस्तों आप लोगों का ये जो ऐप पेंडिंग वाला इशू है हमेशा के लिए रिजॉल्व हो जाएगा। जी तो दोस्तों इन तमाम स्टेप्स को फॉलो करके आप लोग प्ले स्टोर में पेंडिंग ऐप्स का इशू इजीली रिजॉल्व कर सकते हैं। अगर अभी भी आपको सेम इशू आ रहा हो तो प्लीज़ कमेंट करके अपना मोबाइल मॉडल और एंड्रॉयड वर्जन ज़रूर बताएं। मेरी हर मुमकिन कोशिश होगी कि मैं आपकी इस प्रॉब्लम को किसी तरह से सॉल्व कर सकूं। जी तो दोस्तों अगर मेरी ये वीडियो आप लोगों के लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ऐसी अच्छी वीडियोस के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसी बात के साथ दोस्तों मुझे दें इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।